वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी नमस्कार वीके नियूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ चेतन पाठक पंजाब के फिरुसपुर दोरे के दोरान प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की सुरक्षा में हुई चूक की खबर सुर्खियों में है पहले भी सुरक्षा चूक के चलते प्रधान मंतरियों की हत्या हो चुकी है तवाम सुरक्षा अरस्था होने के बावजूद भी देश अपने दो प्रधानमंत्री राजीव गांदी और इंद्रा गांदी को खो चुका है इसलिए भी मामले को बहुत ही गंबीरता से लिया जा रहा है पंजाब में हुई चूक के बाद गह मंत्राले द्वारा टीम गठन कर जाच भी की जा रही है लेकिन प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक की केवल ये गठना नहीं है इस तरह की और भी कई गठना एतिहास में हो चुकी है लेकिन अभी तक सिर्फ एक ही बार ऐसा हुआ है जब प्रधानमंत्री की सुरक्षा करने वाले Special Protection Group यानी SPG को फायरिंग करनी पड़ी थी और इसमें एक की जान भी चली गई थी सत्तर के दशक में चुनावी परचार के सिलसिले में पूर प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी जब ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर गई तो वहाँ भीड में कुछ उपद्रवी भी थे उन्होंने इंद्रा के उपर पत्राव किया तो एक इट का टुकड़ा आकर उनकी नाक पर लगा जिससे उनकी नाक से खून बहने लगा था ऐसा ही एक बार 2006 में मनमोहन सिंग के प्रधानमंत्री रहते हुए भी केरल के तिरुवन्थम पूरम में सुरक्षा चूक हुई थी इसके अलावा एक बार पूर प्रधानमंत्री चंजशेकर की सुरक्षा के लिए सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें हटाने की भरपूर कोशिश की लेकिन इसमें अफरा तफरी फैल गई इसके बाद बेकाबू भीड को रोकने के लिए इसपी जी को फायरिंग करनी पड़ी इसमें एक चात्र मारा गया जबकि एक अन्यक घायल भी हो गया था इस घटना के बाद कानून में संसोधन करते हुए पूर प्रधानमंत्रियों को पत से हटने के एक साल बाद तक ही ये सुरक्षा मिला करती है वर्ष 2003 में भी पूर प्रधानमंत्री चंशेकर के साथ एक और हाथसा हुआ था जब वो साहिबाबाद में मगत एक्सप्रेस से नई दिल्ली से बलिया जा रहे थे तब ही उनकी विंडो खिडकी में तेज आवाज हुई बाद में चंशेकर ने बताया कि उन्हें इस हाथसे के बाद एक पुलिस अफसर ने बताया कि उनके कमपार्टमेंट की खिडकी पर भी गोली चली थी जो इस विंडो में फस गई इस ख़बर में इतना ही देश और दोनिया की तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहिए वीके न्यूज ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूज चानल वीके न्यूज राश्ट्र के नार्ट